नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे चना दाल की मसाला पूरी। ये बहुत टेस्टी होती है और बहुत कम समय में बन जाती है। आप इसे नाश्ते के रूप में बनाकर खा सकते हैं। तो आप सभी का Reenu ki recipes में हार्दिक स्वागत है। चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो सबसे पहले हम मसाला बनाएंगे। तो अदरक को छीलकर इस तरह से मैंने काट लिया है। ये डालेंगे हम मिक्सी के जार में। लहसुन की कुछ कलियां डालेंगे इसमें, तो इनका छिलका मैंने निकाल लिया है। जीरा डालेंगे इसमें और सौंफ डालेंगे, सौंफ से बहुत अच्छा स्वाद आएगा। ये साबुत लाल मिर्च लिए है मैंने, ये डालेंगे इसमें। अब इनको दरदरा पीस लेंगे हम इस तरह से। चना दाल को मैंने आठ घंटे पानी में भिगो कर रखा था, पानी मैंने निकाल लिया है और देखिए ये इस तरह से टूट रही है, अच्छे से टुकड़े हो रहे हैं इनके, मतलब ये अच्छे से गल चुकी है। अब हम मिक्सी के जार में इसको डालेंगे, थोड़ा सा पानी मिलाकर इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। चना दाल के पेस्ट को मैंने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। अब इसमें दो छोटी चम्मच हम सूजी डालेंगे, इससे हमारी पूरी जो है वो अच्छी कुरकुरी क्रिस्पी बनेगी। अब इसमें मसाला डाल देंगे जो हमने दरदरा पीसा था। एक कटोरी हमने गेहूं का आटा लिया है, ये डालेंगे। आटा हमने पूरा नहीं डाला है, थोड़ा सा बचा लिया है, बाद में ज़रूरत पड़ी तब डालेंगे। अब इसमें हम मसाले मिला लेते हैं। तो सबसे पहले हम डालेंगे हल्दी। हल्दी से बहुत अच्छा कलर आएगा पूरी का। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अजवाइन डालेंगे इस तरह से क्रश करके और थोड़ा सा हींग का पाउडर डालेंगे इसमें। लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। धनिया पत्ती को मैंने इस तरह से धोकर बारीक काट लिया है, ये डालेंगे इसमें। थोड़ा सा तेल हम मिलाएंगे जिससे हमारी जो पूरी है वो खस्ता बने। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे हम और इसका आटा लगा लेंगे। बिना पानी के ही आटा लग जाएगा क्योंकि इसमें चना दाल का पेस्ट हमने डाला है तो वो ऐसे ही बहुत पानी छोड़ेगा। आप इसमें अजवाइन और हींग का पाउडर ज़रूर मिलाइएगा क्योंकि चना दाल जो होती है वो हेवी होती है और अजवाइन और हींग डाइजेशन का काम करेगा, तो आप ज़रूर मिलाइएगा। तो देखिए इतना आटा हमने लगा लिया है। अब जो बाकी का बचा हुआ गेहूं का आटा था वो हम डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला के अच्छा सा आटा हम गूँथ लेंगे। तो देखिए ये हमने आटा लगा लिया है। दो तीन मिनट के लिए इसे रेस्ट करने देंगे। दो तीन मिनट के बाद मैंने हाथों में तेल लगा लिया है ताकि ये जो आटा है वो हाथों में चिपके ना। अब थोड़ा सा आटा हम हाथ में लेंगे और उसकी लोई बना लेंगे इस तरह से। मैं पूरी थोड़ी मोटी बनाऊंगी इसलिए मैं आटा ज़्यादा ले रही हूँ। मोटी पूरी बनाने से ये ज़्यादा टाइम तक सॉफ्ट बनी रहेगी। तो देखिए ये मैंने लोई बना ली है। अब चकले पे थोड़ा सा तेल में लगा लूँगी और बेलन पर भी थोड़ा तेल लगा लूँगी और लोई पर भी थोड़ा सा तेल लगाकर इसे इस तरह से बेलूँगी। जैसे हम पूड़ी बेलते हैं वैसे ही इसे बेलना है।
देखिए, ये मैंने बेल लिया है। इसी तरह से मैं सारी पूरियाँ बेल लूँगी। कढ़ाई में मैंने तेल रखा है, तेल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें पूरी डाल रही हूँ। ये पूरी जब फ्राई होकर थोड़ी सी ऊपर आ जाएगी तब हम इसे झाले से पलटेंगे। पूरियों को हमको मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। इससे हमारी जो पूरी है वो अच्छी कुरकुरी बनेगी, क्रिस्पी बनेगी। ये पूरियाँ ज़्यादा फूलेगी नहीं नॉर्मल पूरियों की तरह, क्योंकि ये चना दाल की पूरियाँ हैं। दाल की पूरियाँ ज़्यादा फूलती नहीं हैं, क्रिस्पी होती है। तो देखिए, ये पूरी बन चुकी है। अच्छा प्यारा सा सुनहरा कलर आ गया है इस पर। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से सारी पूरियाँ फ्राई कर लेंगे। तो देखिए, हमारी चना दाल की मसाला पूरी बनकर एकदम तैयार है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching my video.